तुमस्कार दोस्तों, एसके हाउस प्लान में आप सभी का स्वागत है, आज मैंने आप सभी के लिए 45 फिट वाई 40 फिट का हाउस प्लान तेयार किया है इसमें टू साइड रोट है और टू साइड अधर प्रापर्टीज है आप सभी को मेरा बनाए हुए प्लान पसंद आएगा, आप सभी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों फैमली के साथ शियर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, तब वैल आइकोन का बटन दबाए, इसमेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, दोस्तों आप सभी को मेरे बनाए हुए हास प्लान पसंद आ रहे हैं, आप म की में गेट है 10 feet wide और यहाँ पर हमने parking space छोड़ा है, 10 feet 16 feet 10 feet इसमें शाइट है, और यही से ऊपर की मंजल पर जाने के लिए the stairs है और यहां अपनी घाड़ी पार्क कर सकते हैं और यहां पर अपने लॉन के लिए 5 पिट वाइट जगए ठोड़ी है और यहां पर यह डॉईंग रूम है डॉंग रॉम का साइज है 14 फिट वाइट 10 फिट 3- िंज और यहां इसमें वेंटिलेशन के लिए बेंड़ो दिया है और यह तूर अंदर लोबी में जाने के लिए दिया है और यहां एक टॉइलेट दिया है यहां पर फाइब फिट वाईब फिट का और अंदर जाने के लिए यह तूर है और यह हमारा डाइनिंग कम लॉवी है यह हॉल है यह इसका साइज है 14 फिट वाई 15 फिट 4 इंच और बाकि यह स्पेस भी हम यूज कर सकते हैं लॉवी में और यह बैट्रूम है कि 13 फिट वाई 10 फिट 3 इंच का और हैं वेंटिलेशन के लिए इसमें विंडू है इस से अटे के लिए जाने के लिए जिससे इसका हुज हो सके इस साइट का भी और यह बैट्रूम है 14 फिट वाई 12 फिट का और यह हमने वेंटिलेशन के लिए बिंडू दिये है और टॉयलेट है इससे अटेश्ट यह इसक्स फिट 9 इंच वाई 6 फिट का और यह दूसरा वैड्रूम है 14 फिट वाई 12 फिट का और इससे अटेश्ट विए टॉयलेट है 6 फिट 10.5 इंच वाई 6 फिट का और इसमें वेंटिलेशन के लिए यहां विंडू दी है और एक लॉबी में यह रूशन वागे तो आसके हवा वगेरा इसके लिए यहां एक विंडू लॉबी में भी थी है दोस्तों आशा करता हूं आप सभी को मेरा बनाय हुआ यह प्लान पसंद आएगा आप सभी वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत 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 बढ़ने हो